नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT Exam सितंबर 2023 के लिए कंप्यूटर के इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह हमारा CPCT Exam सितंबर 2023 के लिए पार्ट नंबर वन है। इस वीडियो में हम CPCT Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझने वाले हैं। यह सभी वही क्वेश्चन हैं जो पहले भी CPCT Exam में पूछे जा चुके हैं। जब हम एक क्वेश्चन को तैयार करते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिल जाते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें, क्योंकि पेपर के समय पर आप अपने नोट्स के माध्यम से कम से कम समय में रिवीजन कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, शब्द ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या अर्थ है। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, शब्द ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या अर्थ है। हमें एक शब्द दिया गया है ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसका हमें अर्थ बताना है क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए क्या है, प्रोग्राम का एक सेट जो कंप्यूटर की कार्यविधि को नियंत्रित करता है। ऑप्शन नंबर बी है, वह तरीका जिससे कंप्यूटर ऑपरेटर का कार्य करता है, वह तरीका जिससे कंप्यूटर ऑपरेटर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर सी क्या है, उच्च स्तरीय भाषा को मशीन की भाषा में परिवर्तित करना। ऑप्शन नंबर डी है, वह तरीका जिससे फ्लॉपी डिस्क कार्य करती है। हमें एक शब्द दिया गया है, ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ क्या है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वह एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, हमारे कंप्यूटर का मेन सॉफ्टवेयर होता है। बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के हमारा कंप्यूटर सिस्टम बूट नहीं हो सकता है। बूट नहीं हो सकता है मतलब ऑन नहीं हो सकता है। यदि हमें अपने कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करना है, बूट करना है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम का होना आवश्यक होता है, जो कि एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। कई प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, जैसे कि Windows operating system, Linux operating system, Mac operating system, आप मोबाइल में यूज करते हैं एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीपल प्रोग्राम्स का एक सेट होता है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है यह मल्टीपल टाइप्स के प्रोग्राम का एक सेट होता है, जो कि कंप्यूटर की कंप्लीट वर्किंग को कंट्रोल करता है।
ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, मेन सॉफ्टवेयर होता है, जो कि हमारे कंप्यूटर को बूट करने के लिए मतलब ऑन करने के लिए आवश्यक होता है। विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम के हमारा कंप्यूटर बूट नहीं हो सकता है। कई प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, जैसे कि Windows operating system, Linux operating system, Mac operating system, Android operating system. और ऑपरेटिंग सिस्टम होता क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्राम का सेट है जो कंप्यूटर की कार्यविधि को नियंत्रित करता है। मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीपल प्रोग्राम्स का सेट होता है जो कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका अर्थ होता है प्रोग्राम का एक सेट जो कंप्यूटर की कार्यविधि को मतलब वर्किंग को कंट्रोल करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। दूसरा क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, ब्लैंक एमएस एक्सेल वर्कशीट के नीचे तल पर स्थित दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, ब्लैंक एमएस एक्सेल वर्कशीट के नीचे तल पर दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन एक्सेल से पूछा गया है, हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें यहां पर बताना है ब्लैंक एमएस एक्सेल वर्कशीट के नीचे तल पर दिखाई देता है। जो एमएस एक्सेल है वह एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर होता है। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जो कि डेटा को रो और कॉलम में अरेंज करने की सुविधा देता है। जो एमएस एक्सेल है वह एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है जो कि डेटा को रो और कॉलम में अरेंज करने के लिए उपयोग किया जाता है। एमएस एक्सेल में जो फाइल बनती है फाइल उसे कहा जाता है वर्कबुक। एक्सेल की फाइल को कहा जाता है वर्कबुक। और एक्सेल में हमें जो पेज दिया जाता है उसे कहा जाता है वर्कशीट। एक्सेल के पेज को कहा जाता है वर्कशीट, एक्सेल की फाइल को कहा जाता है वर्कबुक। एक वर्कबुक में मल्टीपल वर्कशीट होती हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है ब्लैंक एमएस एक्सेल वर्कशीट के नीचे तल पर दिखाई देता है। एमएस एक्सेल की वर्कशीट के नीचे निम्न में से क्या दिखाया जाता है यह हमें बताना है। ऑप्शन नंबर ए है status bar, option number B है name box, option number C है formula bar, option number D है टाइटल बार। तो इस क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से समझें तो आपको आंसर भी समझ में आएगा। आप जब एक्सेल को ओपन करते हो तो एक्सेल की एक विंडो ओपन होती है। विंडो विंडो में सबसे ऊपर होता है टाइटल बार। टाइटल बार हर सॉफ्टवेयर की विंडो में सबसे ऊपर क्या होता है? टाइटल बार। और सबसे नीचे होता है स्टेटस बार।
सबसे नीचे क्या होता है? स्टेटस बार। आप कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन करेंगे तो उसमें सबसे ऊपर टॉप पर होता है टाइटल बार और सबसे नीचे बॉटम में होता है स्टेटस बार। तो आप यदि यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से समझें तो आपको आंसर भी समझ में आ जाएगा। स्टेटस बार किसी भी सॉफ्टवेयर में सबसे नीचे दिखाया जाता है। जो टाइटल बार है वह सबसे ऊपर होता है, स्टेटस बार सबसे नीचे होता है। वर्कशीट मतलब एक्सेल का पेज, तो पेज के नीचे हमें क्या दिखाया जाता है? स्टेटस बार दिखाया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A. Status bar MS Excel worksheet के नीचे तल पर दिखाई देता है स्टेटस बार, जो कि करंट टाइम पर हम क्या ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं यह रिप्रेजेंट करता है। प्रत्येक सॉफ्टवेयर में टॉप पर होता है टाइटल बार और बॉटम में होता है स्टेटस बार। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। आपको यहां पर दो तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। नेम बॉक्स क्या होता है? Name box, name box current cell के एड्रेस को शो करता है। जो भी हमारा एक्टिव सेल होता है अभी, उसका एड्रेस कहां शो होता है? नेम बॉक्स में। फॉर्मूला बार क्या होता है? फॉर्मूला बार सेल के कंटेंट को शो करता है। फॉर्मूला बार से हम सेल के कंटेंट को देख सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। और टाइटल बार विंडो में टॉप पर होता है, जो कि फाइल का नाम और सॉफ्टवेयर का नाम शो करता है। टाइटल बार विंडो में सबसे ऊपर होता है, जो कि फाइल का नाम और सॉफ्टवेयर का नाम शो करता है। इन सबको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं एक्सेल पर। यह हमारा एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर है, जिसमें सबसे ऊपर टॉप पर हमें टाइटल बार दिया जाता है। टाइटल बार में फाइल का नाम और सॉफ्टवेयर का नाम शो होता है। उसके बाद यह होता है नेम बॉक्स, जो कि करंट सेल के या एक्टिव सेल के एड्रेस को शो करता है। यह होता है फॉर्मूला बार, जो कि सेल के कंटेंट को शो करता है। यहां से हम सेल के कंटेंट को एडिट भी कर सकते हैं और यह कहलाता है स्टेटस बार। सबसे नीचे क्या होता है? स्टेटस बार। स्टेटस बार यह रिप्रेजेंट करता है कि अभी हम कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं। तो विंडो में सबसे ऊपर होता है टाइटल बार और सबसे नीचे होता है स्टेटस बार। यह कहलाती है एक्सेल की वर्कशीट। वर्कशीट के नीचे होता है स्टेटस बार। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, status bar Excel worksheet के नीचे दिखाई देता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स में संसाधन आवंटन मतलब रिसोर्स एलोकेशन के लिए कौन सी डायरेक्टरी जिम्मेदार है? लाइनक्स में रिसोर्स एलोकेशन के लिए कौन सी डायरेक्टरी रिस्पॉन्सिबल होती है, यह हमें बताना है। लाइनक्स से एक क्वेश्चन पूछा गया है, लाइनक्स में संसाधन आवंटन मतलब कि रिसोर्स एलोकेशन के लिए कौन सी डायरेक्टरी जिम्मेदार है या रिस्पॉन्सिबल है। यहां पर आपको पांच छह क्वेश्चन एक साथ तैयार करने मिलेंगे। लाइनक्स क्या है? लाइनक्स, लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है।
लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, लाइनक्स एक फ्री ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओपन सोर्स मतलब इसकी जो कोडिंग है उसको हम देख सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं। तो लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। लाइनक्स एक फ्री सॉफ्टवेयर है, लाइनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। लाइनक्स को लीनस टोरवाल्ड्स ने, लाइनक्स को लीनस टोरवाल्ड्स ने उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया था। लाइनक्स को लीनस टोरवाल्ड ने बनाया है जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था। तो यह आपको लाइनक्स का बेसिक इंट्रोडक्शन पता चल गया। लाइनक्स से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। अभी हमने यह समझा लाइनक्स क्या है। लाइनक्स क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। लाइनक्स एक फ्री सॉफ्टवेयर है, लाइनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। लाइनक्स को लीनस टोरवाल्ड्स ने उन्नीस सौ इक्यानवे में डेवलप किया था। अब हमसे क्वेश्चन पूछा गया है लाइनक्स में रिसोर्स एलोकेशन के लिए कौन सी डायरेक्टरी रिस्पॉन्सिबल होती है। तो लाइनक्स में मल्टीपल टाइप की डायरेक्टरी होती है। डायरेक्टरी मतलब होता है फोल्डर, फोल्डर को ही कहा जाता है डायरेक्टरी। जब हम लाइनक्स पर वर्क करते हैं, लाइनक्स को इंस्टॉल करते हैं, तो लाइनक्स में मल्टीपल टाइप की डायरेक्टरी या फोल्डर क्रिएट हो जाते हैं जिनका अलग-अलग वर्क होता है। हमसे पूछा गया है रिसोर्स एलोकेशन का वर्क कौन सी डायरेक्टरी करती है। लाइनक्स में जो भी रिसोर्स एलोकेशन होते हैं वह सभी कर्नेल के द्वारा किए जाते हैं। Kernel, kernel Linux operating system का कोर पार्ट होता है, मेन पार्ट होता है, मुख्य भाग होता है, जिसे लाइनक्स का हार्ट भी कहा जाता है। लाइनक्स में सभी प्रकार की कंट्रोलिंग कर्नेल के द्वारा की जाती है। मेमोरी मैनेजमेंट, रिसोर्स मैनेजमेंट, यह सभी रिस्पॉन्सिबिलिटी कर्नेल की होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लाइनक्स में रिसोर्स एलोकेशन के लिए कर्नेल डायरेक्टरी रिस्पॉन्सिबल होती है। आपको तीन क्वेश्चन और तैयार करने हैं। डेव डायरेक्टरी में क्या होता है? डेव डायरेक्टरी में, डेव डायरेक्टरी में डिवाइस से संबंधित फाइल्स को, सॉफ्टवेयर को स्टोर किया जाता है। हार्डवेयर डिवाइस से संबंधित जो फाइल और सॉफ्टवेयर होते हैं उन्हें डेव डायरेक्टरी में स्टोर किया जाता है। यूजर्स, यूजर्स डायरेक्टरी में यूजर के प्रोग्राम स्टोर होते हैं और ईटीसी डायरेक्टरी में कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स को स्टोर किया जाता है, कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स को। तो आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन के अंदर भी कम से कम आठ आठ दस दस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं।
हमारा मेन एडवांटेज यही है कि हमें एक क्वेश्चन के साथ सभी प्रकार के क्वेश्चन तैयार करने हैं। आप जो क्वेश्चन पढ़ रहे हैं वो तो आपको तैयार करना है, लेकिन उस क्वेश्चन से संबंधित और क्या-क्या क्वेश्चन पेपर में बन सकता है वह आपको जरूर तैयार करना है। इसीलिए हमने बोला है कि आप जब क्वेश्चन को पढ़ें तो नोट जरूर करें, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आप पढ़ रहे हैं, वह क्वेश्चन तो आपका तैयार हो रहा है, लेकिन उस क्वेश्चन के साथ जो 10 प्रकार के और भी क्वेश्चन बनते हैं वो भी तो आपको तैयार करने हैं, क्योंकि हो सकता है जो क्वेश्चन आप पढ़ के गए वह तो नहीं आया, लेकिन लाइनक्स से संबंधित दूसरा क्वेश्चन आ गया। तो आपको जो भी चीजें यहाँ पर बताई जाती हैं बीच-बीच में क्वेश्चन के साथ, उन सबको नोट जरूर करें, क्योंकि उन्हीं से आपको पेपर में क्वेश्चन मिलने वाले हैं। यह जो क्वेश्चन हम आपको तैयार करा रहे हैं, यह सभी क्वेश्चन अभी जुलाई वाले CPCT Exam में पूछे गए हैं, लेकिन एक क्वेश्चन से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, हमारा यह प्रयास होता है कि वह भी हम आपको तैयार कराएं। एक वीडियो में 20 क्वेश्चन तो हम आपको तैयार कराते हैं, लेकिन यदि आप सभी क्वेश्चंस को तैयार करें तो आपके कम से कम 30 से 40 क्वेश्चन एक वीडियो में तैयार हो जाएंगे। तो आपको सभी टॉपिक को नोट जरूर करना है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, kernel. Linux में रिसोर्स एलोकेशन के लिए कर्नेल रिस्पॉन्सिबल होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटिंग में आउटपुट डिवाइस का उपयोग किस लिए करते हैं? कंप्यूटिंग में आउटपुट डिवाइस का उपयोग किस लिए करते हैं? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कंप्यूटिंग में। कंप्यूटिंग मतलब कंप्यूटर पर वर्क करना, कंप्यूटर में इनपुट देना, प्रोसेस करना, आउटपुट प्राप्त करना। कंप्यूटिंग का मतलब है कंप्यूटर पर किसी टास्क को कंप्लीट करना। कंप्यूटिंग में आउटपुट डिवाइस का उपयोग किस लिए करते हैं? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। जुलाई वाले CPCT Exam में आया है यह क्वेश्चन। यह सभी क्वेश्चन जुलाई वाले CPCT Exam से लिए गए हैं। कंप्यूटिंग में आउटपुट डिवाइस का उपयोग किस लिए करते हैं? आउटपुट डिवाइस क्या होती हैं? वह डिवाइसेस जो हमें आउटपुट प्रदान करती हैं वह कहलाती हैं आउटपुट डिवाइस, जैसे कि मॉनिटर, प्रिंटर, प्लोटर, स्पीकर। तो हमसे पूछा गया है कंप्यूटिंग में आउटपुट डिवाइस का उपयोग किस लिए करते हैं? ऑप्शन नंबर ए है डेटा देखने या प्रिंट करने के लिए। डेटा देखने या प्रिंट करने के लिए, यही तो इसका आंसर है। क्यों? आउटपुट डिवाइस पे हम डेटा को देख सकते हैं, मॉनिटर है, प्लोटर है, प्रिंटर है, या प्रिंट कर सकते हैं। तो डेटा देखने या प्रिंट करने के लिए ही आउटपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी क्या है? डेटा इनपुट करने के लिए। तो आउटपुट डिवाइस से इनपुट तो होगा नहीं, यह तो गलत है। डेटा स्कैन करने के लिए, स्कैन मतलब भी इनपुट करना, यह भी गलत है। डेटा स्टोर करने के लिए, यह भी गलत है। कंप्यूटिंग में या कंप्यूटर में आउटपुट डिवाइस का उपयोग डेटा को देखने के लिए और प्रिंट करने के लिए किया जाता है।
इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डेटा देखने या प्रिंट करने के लिए आउटपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है। आउटपुट डिवाइस जैसे कि प्रिंटर है, मॉनिटर है, प्लोटर है, स्पीकर है, यह सभी कहलाती हैं आउटपुट डिवाइस। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में डेटा सेट में कौन सा फंक्शन केबा सबसे बड़ा मान लौटाता है? एमएस एक्सेल में डेटा सेट में कौन सा फंक्शन केबा मतलब के के सबसे बड़ा मान लौटाता है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है एमएस एक्सेल में डेटा सेट में से कौन सा फंक्शन के वा सबसे बड़ा मान लौटाता है। मतलब यदि आपके पास एक लिस्ट है, डेटा की एक लिस्ट है, उसमें से आपको किसी फिक्स नंबर के सबसे बड़े नंबर को सर्च करना है तो आप कौन सा फंक्शन यूज करेंगे? क्वेश्चन को थोड़ा सा समझना है, लॉजिकल क्वेश्चन है। एमएस एक्सेल में डेटा सेट में से, डेटा सेट में से मतलब आपके पास एक लिस्ट है, एक डेटा है, उसमें से आपको के नंबर का, केवा मतलब के नंबर का सबसे बड़ा नंबर जो है, सबसे बड़ी वैल्यू जो है, वो कौन सा फंक्शन निकाल के देगा। यहां पर आपको दो क्वेश्चन तैयार करने हैं। एक्सेल में यदि आपको सबसे बड़ा नंबर सर्च करना है तो एक फंक्शन होता है मैक्स, मैक्स मतलब मैक्सिमम, एक होता है मिन फंक्शन मतलब मिनिमम। यदि आपको सबसे बड़ा नंबर सर्च करना है, फाइंड करना है तो मैक्स फंक्शन होता है, और यदि सबसे छोटा, सबसे छोटी वैल्यू फाइंड करनी है तो मिन फंक्शन होता है। लेकिन यह जो फंक्शन है, यह दोनों ही फंक्शन सबसे बड़ा नंबर या सबसे छोटा नंबर रिटर्न करते हैं। लेकिन हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, डेटा सेट में कौन सा फंक्शन के बा मतलब के नंबर का हम यहां पर बताएंगे कौन से नंबर का बड़ा नंबर हमें चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास दस नंबर हैं, दस अलग-अलग नंबर हैं और हमें दस नंबर में से सबसे बड़ा नंबर फाइंड करना है तो हम मैक्स फंक्शन लगा देंगे। लेकिन हमसे यह क्वेश्चन नहीं पूछा गया, हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, हमें के नंबर का, के नंबर मतलब हम बताएंगे कि कौन से नंबर का बड़ा नंबर हमें सर्च करना है, फर्स्ट नंबर का, सेकंड नंबर का, थर्ड नंबर का, यह भी हमें बताना है। उसके लिए यूज होता है लार्ज फंक्शन। लार्ज फंक्शन आपको यहां पर के में कंफ्यूज नहीं होना है। मैक्स फंक्शन मैक्सिमम नंबर को निकाल कर देता है और लार्ज फंक्शन भी मैक्सिमम नंबर को फाइंड करेगा, लेकिन यहां पर आप एक के वैल्यू सेट कर सकते हो कि कौन से नंबर का हमें बड़ा नंबर सर्च करना है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option number C, large function.
एक तो मैक्स फंक्शन है जो सबसे बड़ा नंबर हमें रिटर्न करके देगा, निकाल कर देगा, लेकिन यदि हमें यह देखना है कि पहले नंबर का बड़ा नंबर सर्च नहीं करना, दूसरे नंबर का सर्च करना, तीसरे नंबर का, दसवें नंबर का, तो हम उसके लिए यूज करते हैं लार्ज फंक्शन का। लार्ज फंक्शन एक बड़े नंबर को सर्च तो करेगा, लेकिन वो बड़ा नंबर कौन से नंबर का बड़ा नंबर है हम यह भी सेट कर सकते हैं लार्ज फंक्शन में। तो मैक्स फंक्शन सबसे बड़ा नंबर सर्च करेगा, मैक्सिमम वैल्यू, मिन फंक्शन सबसे छोटी वैल्यू को सर्च करेगा, और लार्ज फंक्शन किसी फिक्स पोजीशन पर सबसे बड़े नंबर को सर्च करता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी लार्ज। इसे हम एक्सेल पर प्रैक्टिकली देख सकते हैं। चलते हैं एक्सेल पर। यह हमारा एमएस एक्सेल सॉफ्टवेयर है जिसमें हमने कुछ नंबर टाइप करे हैं, एक लिस्ट टाइप करी है। इस लिस्ट पर हम मैक्स फंक्शन को और लार्ज फंक्शन को दोनों को एक साथ समझने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल पहले हम मैक्स फंक्शन को समझते हैं। मैक्स मतलब मैक्सिमम, तो मैक्स फंक्शन में हमें एक रेंज देनी होती है जिस रेंज में से हमें सबसे बड़े नंबर को फाइंड करना है। उसके बाद हमने ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर की को प्रेस किया। आप देख सकते हैं मैक्स फंक्शन ने हमें इन सभी नंबर में से सबसे बड़ा नंबर फाइंड करके दे दिया है। यह तो है मैक्स फंक्शन, मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड करता है। अब हम लगाने वाले हैं लार्ज फंक्शन। लार्ज फंक्शन क्या-क्या आर्ग्यूमेंट लेता है, क्या-क्या पैरामीटर लेता है। पहले हमें एरे देना होता है। एरे मतलब हमारी लिस्ट। इस लिस्ट में हमें बड़ी वैल्यू, लार्ज वैल्यू सर्च करनी है, लेकिन यहां पर कॉमा लगाने के बाद हमें एक के पोजीशन भी बतानी होती है कि कौन से नंबर का बड़ा नंबर हमें सर्च करना है। यदि हम यहां पर देंगे वन तो इसका मतलब क्या होगा, इस लिस्ट में जो सबसे बड़ा फर्स्ट पोजीशन का बड़ा नंबर है उसको सर्च करना है। यदि हम एंटर करें तो आप देखेंगे लिस्ट में सबसे बड़ा जो नंबर है वह है पचास, फिफ्टी। लेकिन यदि हम यहां पर वन की जगह कर दें टू, वन की जगह हमने क्या कर दिया टू, तो इसका मतलब क्या होगा, इस लिस्ट में दूसरे नंबर का सबसे बड़ा नंबर हमें सर्च करना है जो कि है टेन। यही क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है के नंबर का, के नंबर का यदि हमें बड़ा नंबर सर्च करना है तो हम कौन सा फंक्शन यूज कर लेते हैं, लार्ज। और यदि हम यहां पर कर दें थ्री तो इसका मतलब क्या होगा, इस लिस्ट में थर्ड नंबर का सबसे बड़ा नंबर हमें सर्च करना है, वह है सिक्स। तो मैक्स फंक्शन केवल सबसे बड़ी वैल्यू को फाइंड करता है, जबकि लार्ज फंक्शन किसी फिक्स पोजीशन पर सबसे बड़े नंबर को सर्च कर देता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा लार्ज फंक्शन। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी त्रुटि मेमोरी त्रुटि से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सी त्रुटि मेमोरी त्रुटि से संबंधित है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी एरर मेमोरी एरर से रिलेटेड है? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी एरर मेमोरी एरर से संबंधित है? वह कहलाती है parity error. Parity error, parity error मतलब एक बिट की एरर, एक बिट की एरर। जब हम कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को स्टोर करते हैं, ट्रांसफर करते हैं, तो डेटा को बाइनरी बिट के फॉर्मेट में, बाइनरी बिट के फॉर्मेट में स्टोर या ट्रांसफर किया जाता है। बाइनरी बिट होती हैं जीरो और वन, जीरो और वन, यह कहलाती है बाइनरी बिट। जब इन नंबर में चेंजेस आ जाते हैं तो वह एक एरर कहलाती है और उस एरर को पैरिटी एरर कहा जाता है। तो निम्नलिखित में से कौन सी एरर मेमोरी एरर से संबंधित है? वह होती है हमारी पैरिटी एरर। पैरिटी एरर एक ऐसी एरर है जो कि बाइनरी बिट में डेटा के चेंज होने पर जनरेट होती है और पैरिटी एरर डेटा में मेमोरी एरर से संबंधित होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, parity error memory error से संबंधित होती है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक को एक माउस द्वारा नियंत्रित किया जाता है और जो उसके मौजूदा फंक्शन के आधार पर आकार बदलता है। ब्लैंक को एक माउस द्वारा नियंत्रित किया जाता है और जो उसके मौजूदा फंक्शन के आधार पर आकार बदलता है। एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है जो कि माउस से संबंधित है। ब्लैंक को एक माउस द्वारा नियंत्रित किया जाता है, मतलब कंट्रोल किया जाता है, और जो उसके मौजूदा फंक्शन के आधार पर आकार बदलता है। माउस से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है। माउस जो कि एक इनपुट डिवाइस होती है, माउस एक इनपुट डिवाइस होती है और माउस की स्क्रीन पर जो पोजीशन होती है उसे कहा जाता है पॉइंटर। माउस की पोजीशन को स्क्रीन पर किससे शो किया जाता है? पॉइंटर से, कर्सर से। और कर्सर या पॉइंटर ही फंक्शन के आधार पर आकार को बदलता है। कहीं पर आपको एरो के रूप में पॉइंटर शो किया जाता है, कहीं पर आपको प्रोसेसिंग सर्किल के रूप में शो किया जाता है। तो जो इस क्वेश्चन का आंसर होगा वह क्या होगा? Option number D, pointer. Pointer को एक माउस द्वारा नियंत्रित किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है, और जो उसके मौजूदा फंक्शन के आधार पर आकार बदलता है, मतलब साइज को चेंज करता है। जब हम माउस को स्क्रीन पर मूव करते हैं तो पॉइंटर यहां वहां मूव होता है, कर्सर या पॉइंटर। और जब हम माउस को अलग-अलग कंडीशन में यूज करते हैं तो उसका आकार या उसकी साइज भी चेंज हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पॉइंटर। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पोर्ट के माध्यम से बाहरी उपकरणों को ब्लैंक से जोड़ा जा सकता है। एक पोर्ट के माध्यम से बाहरी उपकरणों को, बाहरी उपकरणों मतलब एक्सटर्नल डिवाइसेस को ब्लैंक से जोड़ा जा सकता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, एक पोर्ट के माध्यम से, पोर्ट मतलब एक ऐसा स्थान जहां पर हम किसी डिवाइस को कनेक्ट करते हैं, किसी डिवाइस को लगाते हैं, वह कहलाता है पोर्ट। कंप्यूटर में अलग-अलग प्रकार के कई पोर्ट होते हैं, जैसे USB port, VGA port, jack pin, कई प्रकार के पोर्ट होते हैं। तो हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, एक पोर्ट के माध्यम से बाहरी उपकरणों को मतलब एक्सटर्नल डिवाइसेस को ब्लैंक से जोड़ा जा सकता है। जब आप अपने कंप्यूटर में कोई माउस कनेक्ट करते हैं, कीबोर्ड कनेक्ट करते हैं, पेन ड्राइव कनेक्ट करते हैं, तो वह किससे कनेक्ट होती हैं, यह हमें यहां पर बताना है। एक पोर्ट के माध्यम से एक्सटर्नल डिवाइसेस को ब्लैंक से जोड़ा जा सकता है। क्या कीबोर्ड से जोड़ा जाता है? कीबोर्ड तो खुद एक एक्सटर्नल डिवाइस है, माउस भी एक डिवाइस है, हेडफोन भी एक डिवाइस है। मतलब आंसर क्या हो जाएगा? System unit. System unit आपके कंप्यूटर के साथ जो एक बॉक्स होता है उसे सिस्टम यूनिट या कैबिनेट कहा जाता है। सिस्टम यूनिट या कैबिनेट जिसके अंदर मदरबोर्ड लगी होती है, हार्ड डिस्क लगी होती है, प्रोसेसर या सीपीयू लगा होता है। आपके कंप्यूटर के साथ एक तो होता है मॉनिटर और एक होती है सिस्टम यूनिट, जिसे जनरली आप सीपीयू कहते हैं, सीपीयू समझते हैं। यह सीपीयू नहीं होता है, इसे कहा जाता है सिस्टम यूनिट या कैबिनेट। इसके अंदर मदरबोर्ड लगी होती है, मदरबोर्ड में लगा होता है सीपीयू या प्रोसेसर, हार्ड डिस्क लगी होती है, पावर सप्लाई लगी होती है। तो हम पोर्ट के माध्यम से जो भी एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट करते हैं वह सभी सिस्टम यूनिट से कनेक्ट होती हैं। सिस्टम यूनिट से, सिस्टम यूनिट मतलब हमारे कंप्यूटर का एक ऐसा बॉक्स जिसके अंदर कई प्रकार की हार्डवेयर डिवाइसेस को रखा जाता है और आपस में कनेक्ट किया जाता है, वह कहलाता है सिस्टम यूनिट। तो हम जो भी एक्सटर्नल डिवाइसेस कनेक्ट करते हैं वह सभी पोर्ट के माध्यम से सिस्टम यूनिट से कनेक्ट हो जाती हैं। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोमेट्रिक सेंसर की मिलान प्रक्रिया में एफ ए आर और एफ आर आर निम्नलिखित में से किसे संदर्भित करते हैं? हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि बायोमेट्रिक सेंसर की जो मैचिंग प्रोसेस होती है उसमें जो एफ ए आर है और एफ आर आर है निम्नलिखित में से किसे रेफर करते हैं?
आपको यहां पर तीन क्वेश्चन तैयार करने हैं। एफ ए आर का फुल फॉर्म क्या होता है? एफ ए आर का फुल फॉर्म होता है false accept rate, false accept rate. और एफ आर आर का फुल फॉर्म क्या होता है? False rejection rate, false rejection rate. F A R मतलब फॉल्स एक्सेप्ट या एक्सेप्टेंस रेट, जबकि एफ आर आर मतलब false rejection rate. F A R मतलब फॉल्स एक्सेप्ट या एक्सेप्टेंस रेट और एफ आर आर मतलब फॉल्स रिजेक्शन रेट। यह दोनों ही एरर से संबंधित होते हैं, एरर से संबंधित। बायोमेट्रिक क्या है? बायोमेट्रिक सेंसर जो कि यूजर के किसी आइडेंटिटी को वेरीफाई करते हैं, यूजर के आइडेंटिफिकेशन को वेरीफाई करते हैं, जैसे कि फिंगरप्रिंट को स्कैन करना, थंब एक्सप्रेशन को स्कैन करना, फेस रिकॉग्निशन करना, वॉइस रिकॉग्निशन करना, रेटिना को स्कैन करना, यह सभी होते हैं बायोमेट्रिक सेंसर के काम। जब यह यूजर की आइडेंटिटी को मैच करते हैं, उसमें यदि कोई एरर आती है तो उनको रिप्रेजेंट करता है F A R, false acceptance rate या फॉल्स एक्सेप्ट रेट, जबकि एफ आर आर का फुल फॉर्म होता है फॉल्स रिजेक्ट रेट या फॉल्स रिजेक्शन रेट। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, त्रुटि या एरर्स। बायोमेट्रिक सेंसर की जो मैचिंग प्रोसेस होती है, मिलान प्रक्रिया होती है, उसमें एफ ए आर और एफ आर आर एरर या त्रुटि को रिप्रेजेंट करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एरर्स। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा टच स्क्रीन इनपुट डिवाइस का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा टच स्क्रीन इनपुट डिवाइस का कार्य नहीं है? यह क्वेश्चन भी इनपुट डिवाइस से संबंधित है, इनपुट डिवाइस से संबंधित। इनपुट डिवाइस कौन सी डिवाइस होती है? जिनके द्वारा कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को इनपुट किया जाता है। टच स्क्रीन एक इनपुट डिवाइस होती है जो कि आप मोबाइल फोन में, टैबलेट में, मॉनिटर में, एटीएम मशीन में यूज करते हैं। तो टच स्क्रीन एक इनपुट डिवाइस है और हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा टच स्क्रीन इनपुट डिवाइस का कार्य नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है ओवर, ऑप्शन नंबर बी है टैप, ऑप्शन नंबर सी है double tap, option number D है ड्रैग। तो आप टच स्क्रीन डिवाइस से निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं कर सकते हैं? ओवर का मतलब क्या होता है? ओवर का मतलब, ओवर का मतलब होता है किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर कर्सर को ले जाना, किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर कर्सर को ले जाना उसे कहा जाता है ओवर। यह तो हम कंप्यूटर में कर सकते हैं माउस के माध्यम से, टच स्क्रीन डिवाइस में यह फंक्शनैलिटी नहीं होती है, यह फंक्शन नहीं होता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए ओवर। जो टच स्क्रीन डिवाइस होती है उसमें हम ओवर ऑपरेशन को, ओवर फंक्शन को परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। यह कंप्यूटर में माउस के द्वारा किसी ऑब्जेक्ट पर कर्सर को ले जाने पर परफॉर्म किया जाता है, जबकि हम टच स्क्रीन डिवाइस में टैप कर सकते हैं मतलब क्लिक कर सकते हैं, डबल टैप भी कर सकते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को ड्रैग भी कर सकते हैं। टच स्क्रीन डिवाइस में टैप मतलब क्लिक करना, डबल टैप मतलब डबल क्लिक करना, ड्रैग मतलब किसी ऑब्जेक्ट को मूव करना। लेकिन ओवर नाम क्या जो फंक्शन है यह टच स्क्रीन डिवाइस में परफॉर्म नहीं होता है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A over. Over touch screen input device का कार्य नहीं होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हेक्साडेसिमल संख्या प्रणाली का आधार है, मतलब कि बेस है। निम्नलिखित में से कौन सा हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का बेस है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नंबर सिस्टम से पूछा गया है और अब cpct के पेपर में कंप्यूटर नंबर सिस्टम से एक दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि कंप्यूटर नंबर सिस्टम में जो हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम होता है उसका बेस क्या होता है। कंप्यूटर नंबर सिस्टम से संबंधित आपको यहां पर पांच छह क्वेश्चन तैयार करने मिलेंगे। पहला क्वेश्चन बनता है, कंप्यूटर में कितने प्रकार के नंबर सिस्टम यूज किए जाते हैं? तो कंप्यूटर में टोटल चार प्रकार के नंबर सिस्टम यूज किए जाते हैं, चार प्रकार के। कंप्यूटर डेटा को स्टोर करने के लिए, डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए नंबर सिस्टम का उपयोग करता है। कंप्यूटर में चार प्रकार के नंबर सिस्टम यूज किए जाते हैं। पहला होता है बाइनरी नंबर सिस्टम जिसका बेस होता है टू, दूसरा होता है ऑक्टल नंबर सिस्टम जिसका बेस होता है एट, तीसरा होता है डेसिमल नंबर सिस्टम जिसका बेस होता है टेन, और चौथा होता है हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम जिसका बेस होता है सिक्सटीन। तो कंप्यूटर सिस्टम में चार प्रकार के नंबर सिस्टम यूज किए जाते हैं, binary number system, octal number system, decimal number system और hexadecimal number system. Binary number system का बेस टू होता है, ऑक्टल नंबर सिस्टम का बेस एट होता है, डेसिमल नंबर सिस्टम का बेस टेन होता है और हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का बेस सिक्सटीन होता है। हमसे क्वेश्चन में हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का बेस पूछा गया था जो कि होता है सिक्सटीन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, hexadecimal number system का बेस सिक्सटीन होता है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ब्लैंक यह निर्दिष्ट कर सकता है कि उपयोगकर्ता या उपयोगकर्ता समूह की उस कंप्यूटर या नेटवर्क पर किसी फाइल या फोल्डर तक पहुंच होगी अथवा नहीं। एक ब्लैंक यह निर्दिष्ट कर सकता है कि उपयोगकर्ता या उपयोगकर्ता समूह मतलब यूजर्स का ग्रुप की उस कंप्यूटर या नेटवर्क पर किसी फाइल या फोल्डर तक पहुंच होगी अथवा नहीं होगी। एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है जो कि साइबर सिक्योरिटी या इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी से संबंधित है। साइबर सिक्योरिटी में, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी में एक सिस्टम यूज किया जाता है, access control system. Access control system, access Control system. Access control system क्या होता है? एक्सेस कंट्रोल सिस्टम यह डिसाइड करता है कि किसी कंप्यूटर या नेटवर्क में किसी यूजर को किस रिसोर्स का एक्सेस है या नहीं है। कोई यूजर नेटवर्क में या कंप्यूटर पर किस रिसोर्स को एक्सेस कर पाएगा या एक्सेस नहीं कर पाएगा, यह जानकारी, यह इंफॉर्मेशन चेक करने के लिए एक्सेस कंट्रोल सिस्टम का यूज किया जाता है। एक्सेस कंट्रोल सिस्टम यह डिसाइड करता है कि कौन सा यूजर नेटवर्क या कंप्यूटर में किस रिसोर्स को एक्सेस कर सकता है या नहीं कर सकता है। जो एक्सेस कंट्रोल सिस्टम होता है उसमें एक लिस्ट बनाई जाती है जिसे कहा जाता है एक्सेस कंट्रोल लिस्ट। इस लिस्ट में उन सभी यूजर की इंफॉर्मेशन होती है जिनको हम रिसोर्स एक्सेस की परमिशन प्रोवाइड करते हैं। कौन से यूजर को किस रिसोर्स का एक्सेस दिया गया है वह इंफॉर्मेशन स्टोर होती है एक्सेस कंट्रोल लिस्ट में, जो कि एक्सेस कंट्रोल सिस्टम के द्वारा यूज की जाती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, access control list यह निर्दिष्ट कर सकता है कि उपयोगकर्ता या उपयोगकर्ता का जो समूह है, ग्रुप है, उसमें से कौन सा यूजर नेटवर्क या कंप्यूटर में कौन सी फाइल या फोल्डर को एक्सेस कर सकता है या नहीं कर सकता है। तो एक्सेस कंट्रोल सिस्टम में जो एक्सेस कंट्रोल लिस्ट होती है उसमें यह जानकारी होती है कि कौन सा यूजर किस रिसोर्स को एक्सेस कर सकता है, उसके आधार पर ही यूजर अपने अपने रिसोर्स को एक्सेस करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, access control list यह निर्दिष्ट कर सकता है कि उपयोगकर्ता मतलब यूजर या यूजर्स का जो ग्रुप है उस कंप्यूटर या नेटवर्क पर किसी फाइल या फोल्डर तक पहुंच होगी या नहीं होगी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंटर पेपर पर ब्लैंक और ब्लैंक अंकित करता है। प्रिंटर पेपर पर ब्लैंक और ब्लैंक अंकित करता है मतलब प्रिंट करता है। प्रिंटर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। प्रिंटर पेपर पर ब्लैंक और ब्लैंक प्रिंट करता है, अंकित करता है मतलब प्रिंट करता है। प्रिंटर से संबंधित क्वेश्चन है। प्रिंटर क्या होता है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है, आउटपुट डिवाइस जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है। हमसे पूछा गया है प्रिंटर के द्वारा पेपर पर हम कौन-कौन से दो ऑब्जेक्ट प्रिंट कर सकते हैं, अंकित कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या है? टेक्स्ट और ग्राफिक्स। टेक्स्ट मतलब कोई भी अक्षर, कैरेक्टर, शब्द। ग्राफिक्स मतलब कोई भी picture, image. Option number B क्या है? टेक्स्ट और ऑडियो। तो ऑडियो तो हम प्रिंटर से प्रिंट नहीं कर सकते हैं, ऑडियो को तो स्पीकर से सुनना होगा, ऑडियो को तो स्पीकर से प्ले किया जाएगा, माइक से इनपुट किया जाता है, स्पीकर से प्ले किया जाता है। टेक्स्ट और वीडियो, यहां पर वीडियो भी प्रिंटर से प्रिंट नहीं होगा, ग्राफिक्स और ऑडियो, तो ऑडियो और वीडियो तो प्रिंटर से प्रिंट हो ही नहीं सकते हैं। मतलब आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, हम प्रिंटर से टेक्स्ट और ग्राफिक्स को पेपर पर मतलब कागज पर प्रिंट कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, टेक्स्ट और ग्राफिक्स। प्रिंटर के माध्यम से पेपर पर टेक्स्ट को मतलब अक्षरों को, शब्दों को, लाइंस को प्रिंट किया जा सकता है और ग्राफिक्स मतलब चित्रों को प्रिंट किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंकजेट प्रिंटर पृष्ठ पर ब्लैंक स्प्रे करके चित्र बनाता है। अगला क्वेश्चन फिर हमसे प्रिंटर से संबंधित पूछा गया है। अब cpct के एग्जाम में एमएस वर्ड से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और प्रिंटर टॉपिक से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, इंकजेट प्रिंटर पेज पर, पेपर पर ब्लैंक स्प्रे करके चित्र बनाता है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है जो कि इंकजेट प्रिंटर से संबंधित है। प्रिंटर क्या है, हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी समझा था। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है, हार्ड कॉपी आउटपुट। और क्वेश्चन पूछा गया है इंकजेट प्रिंटर से, तो इंकजेट प्रिंटर एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है मतलब फास्ट स्पीड में वर्क करता है, प्रिंटिंग करते समय आवाज कम करता है और इसकी प्रिंटिंग क्वालिटी हाई होती है। ऐसे प्रिंटर जो प्रिंटिंग करते समय आवाज अधिक करते हैं, शोर अधिक करते हैं, वह कहलाते हैं इंपैक्ट प्रिंटर। और ऐसे प्रिंटर जो प्रिंटिंग करते समय साउंड कम करते हैं, आवाज कम करते हैं, वह कहलाते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। तो जो इंकजेट प्रिंटर होता है यह एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है जिसमें लिक्विड फॉर्म में इंक यूज की जाती है। इंक जो इंकजेट प्रिंटर है इसमें लिक्विड फॉर्म में इंक भरी होती है। इंक को नोजल के माध्यम से, नोजल के माध्यम से पेपर पर स्प्रे करके प्रिंटिंग की जाती है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, inkjet printer paper पर, कागज पर इंक स्प्रे करता है और चित्र को बनाता है। इंकजेट प्रिंटर में क्या भरी जाती है? इंक भरी जाती है, लिक्विड फॉर्म में इंक होती है जो कि नोजल के माध्यम से, आपको याद रखना है, इंकजेट प्रिंटर में जो इंक होती है उसको नोजल के माध्यम से पेपर पर स्प्रे किया जाता है और पेपर पर प्रिंटिंग हो जाती है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number C. आपको एक और क्वेश्चन तैयार करना है, टोनर क्या होता? टोनर, टोनर ड्राई पाउडर होता है, ड्राई पाउडर जिसे लेजर प्रिंटर में यूज किया जाता है। लेजर प्रिंटर में जो पाउडर यूज होता है, ड्राई पाउडर, सूखा पाउडर, उसे टोनर कहा जाता है। जबकि इंकजेट प्रिंटर में लिक्विड फॉर्म में इंक भरी होती है और इंक को नोजल के माध्यम से स्प्रे किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इंक। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? आप देख सकते हैं इतने सरल, इतने आसान क्वेश्चन भी पेपर में पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? इनपुट डिवाइस कौन सी डिवाइस होती है? जिनके माध्यम से हम कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को इनपुट करते हैं, वह कहलाती हैं इनपुट डिवाइस। जैसे कि keyboard, mouse, scanner, OBR, OCR, MICR, track ball, joystick, कई प्रकार की होती हैं। हमें चार डिवाइस के नाम दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस है। तो स्पीकर तो एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें ऑडियो डेटा आउटपुट में प्रदान करती है। वर्ड तो एक शब्द हो गया, यह तो इनपुट डिवाइस भी नहीं है, आउटपुट डिवाइस भी नहीं है। प्रिंटर, प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। मतलब आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा जॉयस्टिक। जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है जिसे पॉइंटिंग डिवाइस भी कहा जाता है। माउस के समान होता है। माउस, जॉयस्टिक, ट्रैक बॉल, यह तीनों ही पॉइंटिंग डिवाइस कहलाती हैं और जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल का यूज गेम प्ले करने के लिए किया जाता है। गेम खेलने के लिए ट्रैक बॉल और जॉयस्टिक का यूज किया जाता है जो कि इनपुट डिवाइस भी हैं, इन्हें पॉइंटिंग डिवाइस भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेपर पर टेक्स्ट और चित्रों की स्पष्टता निम्न में से किसे संदर्भित करती है? पेपर पर टेक्स्ट मतलब अक्षर शब्द और चित्रों मतलब ग्राफिक्स की स्पष्टता मतलब क्लियरिटी या क्वालिटी निम्न में से किसे रिफर करती है? यह क्वेश्चन भी प्रिंटर से संबंधित है। जब हम प्रिंटर से पेपर पर किसी टेक्स्ट को या इमेजेस को, ग्राफिक्स को प्रिंट करेंगे तो उसकी जो क्लियरिटी है, उसकी जो क्वालिटी है, वह किसे रिफर करती है? प्रिंटर के रिजोल्यूशन को, प्रिंटर के फॉन्ट को, प्रिंटर की स्पीड को या प्रिंटर के कलर को। तो आपको यहां पर दो तीन क्वेश्चन तैयार करने हैं। प्रिंटर की जो क्वालिटी होती है वह प्रिंटर के रिजोल्यूशन पर डिपेंड होती है। प्रिंटर का जो रिजोल्यूशन है वह प्रिंटर की क्वालिटी को रिफर करेगा। रिजोल्यूशन जितना अधिक होगा प्रिंटर की प्रिंटिंग क्वालिटी उतनी अच्छी होगी। रिजोल्यूशन जितना कम होगा उतना हमारा खराब क्वालिटी का आउटपुट दिखेगा। और प्रिंटर की क्वालिटी को या प्रिंटर के रिजोल्यूशन को डीपीआई में नापा जाता है। डीपीआई में, डीपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? डॉट्स पर इंच। प्रिंटर की जो क्वालिटी है या प्रिंटर का जो रेजोल्यूशन है उसे डीपीआई में मेजर किया जाता है। डीपीआई मतलब डॉट्स पर इंच। तो प्रिंटर की जो क्वालिटी है उसकी जो क्लियरिटी होगी, स्पष्टता होगी, वह रिजोल्यूशन पर डिपेंड होगी। रिजोल्यूशन मतलब प्रिंटर की क्वालिटी, जितना अधिक रिजोल्यूशन होगा उतना अच्छा प्रिंट आउट निकलेगा। और प्रिंटर की क्वालिटी को या रिजोल्यूशन को डीपीआई में मेजर किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है डॉट्स पर इंच। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीसी। पीसी मतलब पर्सनल कंप्यूटर। पर्सनल कंप्यूटर को वार्म बूट करने के लिए सामान्यतः किसका उपयोग किया जाता है? पीसी मतलब पर्सनल कंप्यूटर को वार्म बूट करने के लिए सामान्यतः किसका उपयोग किया जाता है? एक क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि यदि हमें अपने कंप्यूटर को वार्म बूट करना है तो हम जनरली किसका उपयोग कर सकते हैं? ऑप्शन नंबर ए है the power button on, power button को ऑन करके। ऑप्शन नंबर बी है F5 फंक्शन की से, ऑप्शन नंबर सी है F10 फंक्शन की से, या ऑप्शन नंबर डी है ऑल्ट कंट्रोल डिलीट की को एक साथ प्रेस करके। यहाँ पे हमसे क्वेश्चन जो पूछा गया है वह कंप्यूटर को बूट करने से संबंधित है, बूट करने से संबंधित। यहाँ पर आपको चार पांच क्वेश्चन तैयार करने हैं। कंप्यूटर को बूट करने का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर को बूट करने का मतलब होता है कंप्यूटर को ऑन करना। कंप्यूटर को बूट करना क्या है? कंप्यूटर को ऑन करना। जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो उसे ही कहा जाता है कंप्यूटर को बूट करना। जब कंप्यूटर सिस्टम बूट होता है मतलब ऑन होता है, तो एक बूटिंग प्रोसेस रन होती है। बूटिंग प्रोसेस, बूटिंग प्रोसेस में क्या होता है? जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वह सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में लोड हो जाता है। कंप्यूटर को बूट करना मतलब ऑन करना, और जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं, बूट करते हैं, तो एक बूटिंग प्रोसेस रन होती है। बूटिंग प्रोसेस में ऑपरेटिंग सिस्टम को सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में लोड किया जाता है। उस समय पर जो भी हमारे कंप्यूटर सिस्टम से हार्डवेयर डिवाइस कनेक्ट होती हैं उनको चेक किया जाता है। यह कहलाता है कंप्यूटर को बूट करना। यदि हमारे कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो कंप्यूटर सिस्टम बूट नहीं हो सकता है। कई बार पेपर में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कंप्यूटर को बूट करने के लिए किसका होना आवश्यक होता है, तो कंप्यूटर को बूट करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम का होना आवश्यक होता है। Computer system without operating system के बूट नहीं हो सकता है, मतलब ऑन नहीं हो सकता है। तो कंप्यूटर को ऑन करना तो हो गया बूट करना, बूटिंग प्रोसेस रन होगी, ऑपरेटिंग सिस्टम सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में लोड होगा, और यदि ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो बूटिंग प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगी, मतलब कंप्यूटर सिस्टम ऑन नहीं होगा। अब कंप्यूटर को ऑन करना कहलाता है बूट करना। तो आप कंप्यूटर को दो तरीके से ऑन करते हो।
या तो आपका कंप्यूटर अभी ऑफ था, आपने उसको ऑन किया है, ऑफ कंप्यूटर को ऑन किया मतलब वह कहलाती है आपकी कोल्ड बूटिंग। कोल्ड बूटिंग अभी आपका कंप्यूटर ऑफ था, आपने उसको ऑन किया, और ऑन कैसे करोगे आप? पावर बटन को दबाकर। पावर बटन को दबाओगे तो कंप्यूटर ऑन हो जाएगा जो कि ऑफ था, और उसे कहा जाता है कोल्ड बूट। और यदि हम पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर दें, कंप्यूटर सिस्टम ऑलरेडी चल रहा है, ऑलरेडी ऑन है, उसे यदि हम रीस्टार्ट कर दें, जिसे हम बोलते हैं रीबूट करना, रीस्टार्ट करना या रीबूट करना, वह कहलाता है वार्म बूट। वार्म बूट, वार्म बूट का मतलब क्या है? पहले से ऑन कंप्यूटर को बंद करके दोबारा ऑन करना, उसे कहा जाता है कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना या रीबूट करना या वार्म बूट करना, जिसके लिए हमें ऑल्ट कंट्रोल डिलीट की को एक साथ प्रेस करना होता है। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. Computer system को कोल्ड बूट करना मतलब होता है ऑफ कंप्यूटर को ऑन करना, जिसके लिए हमें पावर बटन को ऑन करना होता है, और वार्म बूट के लिए हमें कंप्यूटर में ऑल्ट कंट्रोल डिलीट की को एक साथ प्रेस करना होता है, जिससे हमारा ऑन कंप्यूटर रीस्टार्ट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, alt control delete की को एक साथ प्रेस करके हम कंप्यूटर को वार्म बूट कर सकते हैं, मतलब रीस्टार्ट कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्रिंटर मुद्रण के लिए तेजी से सूखने वाली स्याही को स्प्रे करता है? कौन सा प्रिंटर मुद्रण के लिए मतलब प्रिंटिंग के लिए तेजी से सूखने वाली स्याही को स्प्रे करता है? यह क्वेश्चन भी प्रिंटर से संबंधित है। हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सा प्रिंटर प्रिंटिंग के लिए जल्दी से या फास्ट स्पीड में सूखने वाली स्याही को स्प्रे करता है, इंक को स्प्रे करता है। और इंक को स्प्रे करने वाला प्रिंटर कौन सा होता है? इंकजेट प्रिंटर। आज की वीडियो में ही हमने एक क्वेश्चन देखा था कि जो इंकजेट प्रिंटर है उसमें लिक्विड फॉर्म में इंक भरी होती है, इंक को नोजल के माध्यम से पेपर पर स्प्रे करके प्रिंटिंग की जाती है, वह इंकजेट प्रिंटर होता है, जो कि एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर जिसमें लिक्विड फॉर्म में इंक का यूज किया जाता है, इंक को नोजल के माध्यम से पेपर पर स्प्रे किया जाता है और प्रिंटिंग की जाती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, laser printer तेजी से सूखने वाली स्याही या इंक को स्प्रे करता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी का एक प्रकार है? निम्न में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी का एक प्रकार है? यह क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से पूछा गया है। निम्न में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी का एक प्रकार है? कंप्यूटर नेटवर्क से क्वेश्चन पूछा गया है। आपको यहां समझना होगा नेटवर्क टोपोलॉजी क्या है। नेटवर्क टोपोलॉजी क्या है? नेटवर्क टोपोलॉजी किसी नेटवर्क के लेआउट को, किसी नेटवर्क के डिजाइन को सेट करती है। जब भी कोई कंप्यूटर नेटवर्क बनाया जाता है तो उस कंप्यूटर नेटवर्क को बनाने में कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं, कई प्रकार के घटक उपयोग किए जाते हैं। उन सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली अरेंज करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। टोपोलॉजी किसी नेटवर्क के डिजाइन को, लेआउट को सेट करती है। टोपोलॉजी के द्वारा एक नेटवर्क में यूज होने वाले सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली अरेंज किया जाता है। कई प्रकार की नेटवर्क टोपोलॉजी होती हैं, जैसे कि bus topology, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology और हाइब्रिड टोपोलॉजी। टोपोलॉजी कई प्रकार की होती हैं, bus topology, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology और हाइब्रिड टोपोलॉजी। तो जो नेटवर्क टोपोलॉजी है वह नेटवर्क के लेआउट को, नेटवर्क के डिजाइन को डिसाइड करती है। साथ ही साथ नेटवर्क में यूज होने वाले सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली अरेंज करती है। टोपोलॉजी कई प्रकार की होती है, bus topology, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology, hybrid topology. हमसे पूछा गया था निम्न में से कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी का एक प्रकार है, वह होगी हमारी स्टार टोपोलॉजी, क्योंकि वायर टोपोलॉजी नहीं है, चेन टोपोलॉजी नहीं है, कॉइन टोपोलॉजी नहीं है। ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर है, स्टार एक टोपोलॉजी का एग्जाम्पल है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक फाइलों में केवल 256 रंग ही होते हैं। ब्लैंक फाइल्स में ओनली 256 कलर ही होते हैं। हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि जो हमें चार फाइल फॉर्मेट दिए गए हैं, इनमें से कौन सा ऐसा फाइल फॉर्मेट होता है जिसमें केवल 256 कलर ही होते हैं। यह जो क्वेश्चन पूछा गया है यह फाइल फॉर्मेट या एक्सटेंशन से संबंधित है। फाइल फॉर्मेट या एक्सटेंशन, फाइल फॉर्मेट या एक्सटेंशन क्या होता है? जो कि फाइल के टाइप को बताता है, फाइल के प्रकार को रिप्रेजेंट करता है फाइल फॉर्मेट या फाइल का एक्सटेंशन। कई प्रकार के फाइल फॉर्मेट होते हैं जो कि यह रिप्रेजेंट करते हैं कि कोई फाइल किस प्रकार की है, फाइल का प्रकार बताते हैं, टाइप बताते हैं फाइल फॉर्मेट। हमें चार फाइल फॉर्मेट दिए गए हैं, जेपीईजी, बीएमपी, जीआईएफ और पीएनजी। हमसे पूछा गया है कौन सी फाइलों में केवल दो कलर ही होते हैं। यह जो आपको चार एक्सटेंशन दिए गए हैं, यह चारों ही ग्राफिक्स के फाइल फॉर्मेट हैं, इमेजेस के साथ यूज होते हैं, ग्राफिक्स के साथ ग्राफिक्स फाइल फॉर्मेट हैं चारों। जेपीईजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Joint photographics expert group, joint photographics expert group. BMP का फुल फॉर्म क्या होता है? Bitmap image file, bitmap image file. GIF का फुल फॉर्म क्या होता है? Graphics interchange format, graphics interchange format. PNG का फुल फॉर्म क्या होता है? Portable network graphics, portable network graphics. जो चार हमें फाइल फॉर्मेट दिए गए हैं, यह चारों ही ग्राफिक्स के फाइल फॉर्मेट हैं। जेपीईजी का फुल फॉर्म होता है joint photographics expert group, BMP का फुल फॉर्म होता है बिटमैप इमेज, जीआईएफ का फुल फॉर्म होता है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट और पीएनजी का फुल फॉर्म होता है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स। इस क्वेश्चन का आंसर है option number C, GIF file में केवल दो सौ छप्पन कलर यूज किए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जो जीआईएफ फाइल होती हैं, जो कि एक एनिमेशन के रूप में होती हैं, ग्राफिक्स फाइल होती हैं, इनमें केवल दो सौ छप्पन कलर ही यूज किए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जीआईएफ। तो आज की वीडियो में हमने CPCT Exam के लिए कंप्यूटर से संबंधित 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को समझा है। जब हम एक क्वेश्चन को समझते हैं तो उससे संबंधित हमें कई प्रकार के और भी क्वेश्चन तैयार करने मिलते हैं। आप सभी क्वेश्चंस को नोट जरूर करें, आप सभी क्वेश्चंस को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।